आग्रा में छेत्रे अद्रिक्ष श्री मनिश कौदम जी ने पत्रकार बंधू को बताया कि भारति जन्ता पार्टी दुनिया की सबसे ताकतवर नेता भारत देश के सबसे लोगप्रिय प्रधान मंत्री आदर्निय श्री नरेंद्र मोधी जी की जन्म दिन के अवसर पर 17 सितं से लेकर महात्मा गांदी जी की जैन्ती एवं पूर्व प्रधान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की जैन्ती दो अक्टूबर तक सेवा पकवाड़ा के रूप में मना रहे हैं इस मौके पर भारते जन्ता यूवा मोर्चा पूरे देश में 17 सितंबर को रक्तदान शिविर का आयोजित कर रहा है इस सेवा पकवाड़े के प्रतेक दिन जनहित में सेवा कारिकरम आयोजित किये जाएंगे इस दोरान भाजियूमों छेत्रिय मंतरी श्री गौरव रजावत जी ने कहा कि रक्तदान सेवा का पहला ऐसा कारे है जिसमें कोई भेदवाव नहीं होता सभी वर्ग के लिए यह रक्त जीवन दान देने का कारे करता है रक्तदान शिविर के माध्यम से जन सेवा का कारे करने में भाजियूमों के कारे करता हमेशा से प्रतिवद रहे हैं हमारे कारिकरता राष्ट्री नीती के लिए राजनीती करते हैं। भाजपा महानगर महामंत्री मनोज गर्गी जी उपस्तित रहे। जीवन बता सकता है। चेत्रों परी भूमिका में एक बहुत बड़ी संखडा में मानव जीवन बचाने के लिए सेवा प्रकल्प मनाने के लिए प्रदानमंत्री के जरंदिर नाने के लिए जो पहला मांद्यम रखाया है मनी प्रांशुद दुवदी जीने मनी तेशनी सूर्य जीने स्रानी है और के लिए वचनवद्य आगर मानगर के अब्यक्शन पूरते तैयारी किये हैं और आप निश्यत मानिएगा प्रिफंबार भी पहले भी भाहत विवन जगाओं पर ब्लेड गेंप लगाकर एक सेवा के प्रकल्प माध्यम शुरूआ किया उसको अंजाम के भी पोंचाया और यह से तोर पर 17 सतंबर को बहुत पड़ी रिवाओं की संख्या आज विस ब्लेड डोनेशन टेम के मानिए मोधी जी लेंगर उसको मनाने के लिए वचन बढ़ने के लिए वचन बढ़ने देखती रहिए डीवी भारती सामचार नजर हर खबर पर